Hello everyone welcome to bongaquaconnect आज आ गया है हम लोग का नया फ़िश तो हम लोग दिखाते पहले, ये देखिए फ़िश लाने से पहले हमारा जो टैंक है, इसमें आप लोग Tigerfish जो वैरायटी है ना, आप देख सकते हो। देखिए बाएँ तरफ़ जो दो है, वो है NTT north northern Thailand tiger और दाएँ तरफ़ जो है, ये जो मोटा थोड़ा सा बार है, ये और ये दोनों, ये है आईटी इंडोनेशियन टाइगर तो ये छोड़ के भी और तीन टाइप का Tigerfish जो है ना तो वो होता है। इसके पहले जो है प्राइस के हिसाब से मैं बोल रहा हूँ पहले आता है एटी American Tiger फिर आता है एनटीटी नॉर्दर्न थाईलैंड टाइगर फिर आता है आईटी इंडोनेशियन टाइगर एक एनजेटी बोल के भी एनजीटी बोल के भी फ़िश होता है तो आप गूगल में जाके सर्च कर सकते हो। और एकदम टॉप पे रहता है सियामीज टाइगर जो थ्री बार बड़ा टाइगर होता है। तो आज देखिए हम लोग क्या ले रहे हैं। ये देखिए मैं सेलर के यहाँ पे आ गया हूँ और ले रहे हैं हम लोग American Tiger. तो इसको हम ले जाएँगे घर पे। बहुत कोई मैं चैनल पे देखता हूँ कि जाके बोलता है ये फ़िश ऐसा है वैसा है, तो बोल देता है मैं, लेकिन मैं ख़रीद के आप लोगों को एक साथ रख के दिखाऊंगा हॉबिस्ट लोगों को, ताकि आसानी हो फ़िश कीपिंग में। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, तो ऐसे इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोगों को मिलता रहेगा किस फ़िश के साथ क्या रहता है क्या नहीं रहता है, कैसे रखना चाहिए, मैं आप लोगों को हेल्प करता रहूँगा। ये देखिए आ गया है मेरा जो फ़िश है, ये है American Tiger या पोलाटा भी इसको बोला जाता है। तो अभी क्या करेंगे हम लोग, इसको टेम्परेचर मैच के लिए ना हम लोग पानी में डिप करेंगे। लेकिन उससे पहले एक बहुत ही मतलब इम्पोर्टेंट काम है, जो है क्या होता है, हमेशा आप लोग ना जो टैंक में डिप करने से पहले पहले पैकेट को थोड़ा सा धो लीजिए, क्योंकि थोड़ा सा अगर धूल मिट्टी कुछ भी है ना तो थोड़ा सा वो टैंक में जाना नहीं चाहिए, तो वो फिशेस के लिए आ, सही नहीं होता है। सोचिए आप अगर किसी जगह पे हो, आपके सामने आपके नाक के अंदर अगर मुंह के अंदर अगर धूल चले जाए या थोड़ा सा गंदगी चले जाए, कैसा लगेगा। तो ये लोग भी जहाँ पे रहते हैं, ये पूरा एक सिस्टम है, ये थोड़ा एक इकोसिस्टम के अंदर अगर थोड़ा सा भी कुछ गंदगी जाता है तो अच्छा नहीं रहता, तो हमेशा ख्याल रखिए उसका। देखिए ये मैंने डिप कर दिया है पानी में जो हमारा फ़िश है, तो नीचे एन टी टी I T ये सब है, देख सकते हो। ये हमारा जो पोलाटा या फिर American Tiger एटी है, ये आज हम लाए हैं, इसको हम लोग डिप कर चुके हैं। देखिए वो बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है। डिप आप लोग क्यों करना, क्योंकि जो पानी का टेम्परेचर होता है ना, टैंक का टेम्परेचर एक होता है, और ये जहाँ से हम लाए हैं, देखिए दस बज चुका है रात को, तो मैं डिप कर चुका हूँ इसको। और तो मैं जो बोल रहा था, पैकेट का अंदर का जो टेम्परेचर जहाँ से मैं लाया था वहाँ का एक होता है, एक दो डिग्री या तीन डिग्री अलग हो सकता है, और या फिर जो टैंक का टेम्परेचर है वो अलग होता है। और उसके साथ अभी ठंडी का मौसम चल रहा है कोलकाता में, अभी तो जनवरी चल रहा है, आज जनवरी का आपका कितना तारीख है, नाइनटीन्थ आज पड़ा है, एटीन्थ पड़ा है सॉरी। तो ये देखिए इसको हम अभी निकाल लेंगे। निकालने के बाद क्या करेंगे वो भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूँ कैसे मैं हर एक फ़िश को छोड़ता हूँ। टेम्परेचर मैच देखिए हो चुका है, लेकिन फिर भी रिस्क नहीं लेना। गार्डर खोलने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा हम एक मग लेंगे या फिर कुछ एक अब बाकी या कुछ भी ले लेना। जो टैंक में आप देने जा रहे हो उस टैंक का थोड़ा सा पानी ऐसे ले लेना और जो आपका पैकेट है, जो फिश आप छोड़ने जा रहे हो उस पैकेट में ये पानी थोड़ा सा मिला देना, ताकि टेम्परेचर मैच तो हो गया है लेकिन फिर भी जो इकोसिस्टम में वो जाने वाला है उसका थोड़ा सा पानी धीरे धीरे ऐसे मैच करने से क्या होगा ना, थोड़ा धीरे धीरे करके, एकदम हड़बड़ी मत करना, धीरे धीरे करके मिलाना। तो मैं तो थोड़ा देर गैप गैप बाद मिलाया था, तो पाँच मिनट में थोड़ा सा बाद या फिर थोड़ा और मिला दिया, फिर उसको जाके उठा के उस इकोसिस्टम में या फिर उस टैंक में छोड़ना जहाँ का पानी आपने मिलाया, तो इसको झटका नहीं लगेगा। क्योंकि क्या होता है ना, इसका बॉडी में आप लोग सोचिए ठंडे पानी से जाके अगर गर्म पानी में नहाते हो या गर्म पानी से जाकर ठंडे पानी में नहाते हो, तुरंत आपको झटका लगता है एक, तो वो ना लगे तो इसलिए ये चीज़ किया जाता है टेम्परेचर मैच। तो अभी ये देखिए छोड़ दिया है, ये थोड़ा सा टाइम लेगा सेट होने में। आज मैं रात को ही जनरली फिशेस ज़्यादा लाता हूँ क्योंकि पूरा मैं लाइट ऑफ कर देता हूँ और अंधेरा कर देता हूँ ताकि इसको और स्ट्रेस नहीं आए, क्योंकि ये नया सिस्टम में ये इंट्रोड्यूस हो रहा है ना, बाकी सारा फिश इसके लिए नया है। देखिए फिर भी मैं आधे घंटा बाद इसका वीडियो देख रहा हूँ, ये देखिए चारों तरफ देख रहा है सबको, बाकी सारा फिश एक दूसरे को जानता है लेकिन इसके लिए टैंक नया है इसलिए थोड़ा डरे डरे होके ऐसे डर डर के घूमेगा, लेकिन सेट हो जाएगा बहुत जल्दी। तो ऐसे इंपॉर्टेंट चीज़ और इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आप लोगों को फिश कीपिंग में बहुत ही आसानी होगा। तो happy fish keeping and thank you for supporting Bong Aqua Connect. Kindly like, follow and subscribe Bong Aqua Connect. Thank you so much.